दोस्तों, आप लोग cred app से क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, साथ ही आप लोग cred app में यूपीआई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप cred app को लगातार इस्तेमाल करते हैं तो cred app की तरफ से आपको लोन का ऑफर दिया जाता है और आप लोग आधार कार्ड और पैन कार्ड के द्वारा आसानी से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यूट्यूब पर आपको काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन हर एक वीडियो में आपको लोन लेकर के लाइव प्रूफ के साथ नहीं दिखाया जाता है। लेकिन हम जितने भी वीडियो बनाते हैं उसमें आपको हम लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको हम cred app se loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर बता दूं कि cred app RBI registered है, तो आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। चलिए आपको हम cred app se loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। दोस्तों, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके cred app को इंस्टॉल कर लेंगे। चलिए हम इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेते हैं। अब यह इंस्टॉल हो चुका है, ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। अब आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए परमिशन के लिए आ गया है, तो आपको यहाँ पर परमिशन देना होगा। आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर लेंगे। अलाउ पर क्लिक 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 कर लेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना फर्स्ट नेम फिलअप कर लेंगे, इस बॉक्स में लास्ट नेम फिलअप कर लेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपका cred app में अकाउंट बन चुका है। अब आप लोग cred app का इस्तेमाल कर सकते हैं। cred app में आप लोग कोई भी क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं। साथ ही आप लोग cred app में यूपीआई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप cred app को लगातार इस्तेमाल करते हैं तो cred app की तरफ से आपको लोन का ऑफर दिया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं हमें cred app की तरफ से लोन ऑफर किया गया है। दोस्तों आप cred app को ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए ऊपर में लिखा है क्रेडिट कैश और यहाँ पर देखिए हमें एक लाख पंचानवे हजार रुपए का लोन ऑफर किया गया है, यानी कि हम cred app के माध्यम से एक लाख पंचानवे हजार रुपए तक लोन ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है कैश, तो आप कैश पर क्लिक करके भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा है कैश, आप कैश पर क्लिक करके भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कैश पर क्लिक करेंगे। चलिए इसके बाद टेक ए लुक पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से लोन अमाउंट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमें एक लाख पंचानवे हजार रुपए का लोन ऑफर किया गया है, यानी कि हम cred app के माध्यम से एक लाख पंचानवे हजार रुपए तक लोन ले सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर ज्यादा लोन ऑफर शो करे या फिर इससे कम लोन ऑफर शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। आप यहाँ से लोन अमाउंट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। आपको जितना भी लोन चाहिए आप यहाँ पर अपनी मर्जी से उतना लोन ले सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर मिनिमम पाँच सौ रुपए लोन ले सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर एक लाख रुपए लोन लेते हैं। इसके बाद चूज your EMI प्लान पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ईएमआई प्लान सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। यहाँ पर देखिए एक लाख रुपए लोन 24 महीने की ईएमआई पर लेते हैं तो हमारा ईएमआई होगा पाँच हजार सड़सठ रुपए पर मंथ। डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए डिटेल में दिया गया है, आप टोटल लोन अमाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए बताया गया कि एक लाख रुपए लोन लेने पर पच्चीस सौ रुपए यहाँ पर प्रोसेसिंग फी देना होगा। साथ ही यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट अठारह हजार नौ सौ अठारह रुपए होगा और यहाँ पर टोटल हमें एक लाख इक्कीस हजार चार सौ अठारह रुपए लोन रीपेमेंट करना होगा। यदि हम यहाँ पर अठारह महीने की ईएमआई पर यह लोन लेते हैं तो हमें यहाँ पर छह हजार चार सौ इक्यानवे रुपए पर मंथ ईएमआई पे करना होगा। डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिटेल दिया गया है। टोटल लोन अमाउंट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए बताया गया कि आपको प्रोसेसिंग फी पच्चीस सौ रुपए पे करना होगा। साथ ही यहाँ पर टोटल हमें एक लाख सोलह हजार छह सौ इक्यावन रुपए लोन रिपेमेंट करना होगा। यदि हम यहाँ पर बारह महीने की ईएमआई पर लोन लेते हैं तो नौ हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए पर मंथ ईएमआई पे करना होगा। डिटेल्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि आपको एक लाख बारह हजार सात रुपए टोटल लोन रिपेमेंट करना होगा। तो आप जितने महीने की ईएमआई पर लोन लेना चाहते हैं आप यहाँ से ईएमआई मंथ को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ईएमआई मंथ कम या फिर ज्यादा हो रहा है। तो आप यहाँ पर जितने भी कम मंथ की ईएमआई पर लोन लेते हैं आपको यहाँ पर उतना ही कम इंटरेस्ट लगता है, साथ ही यहाँ पर उतना ही कम आपको प्रोसेसिंग फी देना होता है। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे तो आपको जितना भी लोन चाहिए आप यहाँ पर अपनी मर्जी से सेलेक्ट करके लोन डिटेल के बारे में देख सकते हैं। चलिए हमें यहाँ पर पैंतीस हजार रुपए लोन चाहिए तो हमने यहाँ पर पैंतीस हजार सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद चूज your EMI plan पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईएमआई प्लान के बारे में दिया हुआ है तो अठारह महीने का ईएमआई होगा दो हजार दो सौ बहत्तर रुपए पर मंथ। डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिटेल दिया गया है। पैंतीस हजार रुपए लोन लेने पर हमें यहाँ पर टोटल चार हजार नौ सौ चौवन रुपए इंटरेस्ट देना होगा और हमें यहाँ पर टोटल चालीस हजार आठ सौ चौंतीस रुपए लोन रिपेमेंट करना होगा। टोटल लोन अमाउंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आठ सौ अस्सी रुपए प्रोसेसिंग फी देना होगा। तो आप यहाँ से ईएमआई मंथ को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। आपको जितने भी महीने की ईएमआई पर लोन चाहिए आप यहाँ पर अपनी मर्जी से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ पर जितने भी कम महीने की ईएमआई पर लोन लेते हैं आपको यहाँ पर उतना ही कम इंटरेस्ट लगता है, साथ ही प्रोसेसिंग फी पे करना होता है। चलिए हम यहाँ पर दो महीने की ईएमआई पर लोन लेना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर दो मंथ सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है फर्स्ट ईएमआई डेट, तो जो भी यहाँ पर ईएमआई डेट दिया गया है इस डेट में आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक ईएमआई पे हो जाएगा, आपको अलग से ईएमआई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए इसके बाद चूज your bank account पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए आ गया है, तो जो भी मोबाइल नंबर से आपका बैंक अकाउंट लिंक है यहाँ पर वह बैंक अकाउंट शो करता है। यदि यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट शो नहीं करता है तो यहाँ पर देखिए लिखा है ऐड ए बैंक अकाउंट, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब जो भी बैंक में आपका अकाउंट है आप यहाँ से वह बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सभी बैंक दिया हुआ है, जैसे कि हमारा H D F C bank में अकाउंट है तो हम यहाँ पर H D F C bank पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर देखिए आईएफएससी कोड फिलअप करने के लिए आ गया है। तो जो भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक की ब्रांच का आईएफएससी कोड यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आईएफएससी कोड फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया confirm your bank account number, तो जो भी आपने बैंक अकाउंट नंबर फिलअप किया है यहाँ पर फिर से टाइप कर लेंगे। चलिए इसके बाद ऐड एंड प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए हमारा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है और बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए आपके अकाउंट में एक रुपये सेंड किया गया है। चलिए अब आपको यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करना होगा, तो आप टैप फॉर इंस्टेंट केवाईसी पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर आपको 50 सेकेंड तक वेट करना है। अब यहाँ पर आपको डिजी लॉकर के माध्यम से केवाईसी कंप्लीट करना होगा, तो आप यहाँ पर स्टार्ट डिजी लॉकर केवाईसी पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आधार नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना आधार नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप कर लेंगे। चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आधार ओटीपी फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर में लॉगिन करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपके डिजी लॉकर का लॉगिन पिन है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यदि आपका डिजी लॉकर में अकाउंट नहीं है या फिर आप डिजी लॉकर का लॉगिन पिन भूल गए हैं तो आप यहाँ पर फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप अपना डिजी लॉकर का लॉगिन पिन फिलअप कर लीजिए। चलिए इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। चलिए इसके बाद अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर आपका डिटेल फैच किया जा रहा है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू टू कंप्लीट केवाईसी पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा, तो आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सर्कल बना हुआ है, तो आपको इस सर्कल में अपना सेल्फी फोटो लेना है। आप इस कैमरा के आइकॉन पर क्लिक करके सेल्फी फोटो ले लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपके आधार कार्ड में डिटेल दिया गया है यहाँ पर वह डिटेल शो करता है। जैसे कि आपके आधार कार्ड में जो भी फोटो है यहाँ पर फोटो, साथ ही यहाँ पर आपका नाम, एज, पैन नंबर, एड्रेस। चलिए इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए ऑटो पे सेटअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर ऑटो पे मतलब जितना भी आपका ई एम आई है वह ई एम आई आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक हर एक महीने कटता रहेगा, आपको अलग से ई एम आई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए इसके बाद आप प्रोसीड टू सेटअप पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका अकाउंट नंबर, साथ ही यहाँ पर ई एम आई अमाउंट, इसके बाद यहाँ पर ई एम आई डेट। तो जो भी यहाँ पर ई एम आई डेट दिया गया है इस डेट में आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक ई एम आई पे हो जाएगा।
आपको अलग से ईएमआई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बैंक अकाउंट से हर एक महीने दो तारीख को ईएमआई पे किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऑटो पे सेटअप करने का दो ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर है नेट बैंकिंग, इसके बाद यहाँ पर है डेबिट कार्ड। तो आप यहाँ पर दो तरीका से ऑटो पे सेटअप कर सकते हैं। यदि आप नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑटो पे सेटअप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्रोसीड विथ नेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। लेकिन यदि आप डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड के माध्यम से ऑटो पे सेटअप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्रोसीड विथ डेबिट कार्ड पर क्लिक कर लेंगे। हम आपको यहाँ पर सलाह देंगे कि आप नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑटो पे सेटअप करिए। चलिए हम यहाँ पर प्रोसीड विथ नेट बैंकिंग पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। अब यहाँ पर देखिए टाइम चल रहा है तो आपको इस टाइम के अंदर ही ऑटो पे सेटअप कर लेना है। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पर देखिए आपका डिटेल्स शो करता है। यहाँ पर आपका नाम, अकाउंट नंबर, साथ ही आप जितना भी लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर लोन अमाउंट। चलिए इसके बाद नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए नेट बैंकिंग का यूजर आईडी फिलअप करने के लिए आ गया है। तो जो भी आपके नेट बैंकिंग का यूजर आईडी है आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे या फिर कस्टमर आईडी है आप यहाँ पर फिलअप कर लीजिए। चलिए इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए लॉगिन पासवर्ड फिलअप करने के लिए आ गया है तो आप इस बॉक्स में नेट बैंकिंग का लॉगिन पासवर्ड फिलअप कर लीजिए। लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए अगर ट्रांजैक्शन स्टेटस, अब यहाँ पर देखिए अकाउंट डिटेल्स शो करेगा। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक यहाँ पर ऑटो पे सेटअप होता है, तो आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है। अब यहाँ पर देखिए लोन डिटेल के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए लिखा है टोटल लोन अमाउंट छत्तीस हजार पाँच सौ, लेकिन हमारे बैंक अकाउंट में पैंतीस हजार रुपए लोन ट्रांसफर किया जाएगा। चूंकि यहाँ पर इंश्योरेंस प्रीमियम है छह सौ बीस रुपए का और यहाँ पर प्रोसेसिंग फी आठ सौ अस्सी रुपए का है, तो ये दोनों काट करके हमारे बैंक अकाउंट में पैंतीस हजार रुपए लोन ट्रांसफर किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर ईएमआई के बारे में दिया हुआ है, तो हमारा ईएमआई होगा अठारह हजार छह सौ अड़तीस रुपए पर मंथ, चूंकि हम दो महीने की ईएमआई पर लोन ले रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर ईएमआई प्रोटेक्शन एक्टिव, यदि इसको हम यहाँ से ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा इंश्योरेंस प्रीमियम 620, ये हमें पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए इसको हम यहाँ से ऑफ कर लेते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं इंश्योरेंस प्रीमियम छह सौ बीस रुपए यहाँ से हट चुका है। चलिए इसके बाद गेट मनी नाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर withdraw from credit cash now पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। और यहाँ पर देखिए हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। चलिए इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं बैंक की तरफ से मैसेज आ चुका है, हमारे बैंक अकाउंट में पैंतीस हजार रुपए लोन अमाउंट ट्रांसफर किया गया है। अब यहाँ पर देखिए लोन का नाम रखने के लिए आ गया है, तो आप याद रखने के लिए लोन का नाम यहाँ पर रख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर लिख देते हैं लोन वन, जिससे कि हमें याद रहे कि हमने cred app से एक लोन लिया है। चलिए इसके बाद सेव पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर रेटिंग के लिए आ गया, चलिए रेटिंग दे देते हैं यहाँ पर और सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपने जो लोन लिया है लोन करके यहाँ पर सेव हो चुका है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लोन डिटेल के बारे में दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आप बैक हो जाएंगे। चलिए अब आपको हम यहाँ पर प्रूफ के साथ दिखा देते हैं कि हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर किया गया है या फिर नहीं किया गया है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं HDFC bank की तरफ से हमारे मोबाइल नंबर पर मैसेज सेंड किया गया है और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ मनी रिसीव्ड पैंतीस हजार रुपए। चलिए हम यहाँ पर HDFC bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन करके भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बैंक अकाउंट में पैंतीस हजार रुपये लोन अमाउंट ट्रांसफर किया गया है।
तो इस तरह से आप लोग cred app se loan ले सकते हैं। आपको लोन मिलना आपके क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। यदि आप cred app को लगातार इस्तेमाल करते हैं तो फिर आपको लोन का ऑफर दिया जाता है और आप लोग आसानी से लोन ले सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए।